तो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का madchem classes में। मेरा नाम है पवन और मैं उम्मीद करता हूं आप सभी बेहतर होंगे और आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो जी हाँ, आज के इस लेक्चर में हम एक बहुत ही डिबेटेबल डिबेटेबल टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं और वो टॉपिक ये है कि भाई आखिर जो हमारे पास Oxyhemoglobin ओके और Oxymyoglobin है, इसमें जो हमारे पास आयरन है इसका oxidation state एक्चुअली है क्या? ओके, oxidation state से मतलब कि ये Fe two plus low spin है या फिर ये Fe three plus low spin है। ओके, और ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए अभी तक हमने जो पढ़ा है, हमने जो टेक्स्ट बुक्स पढ़ी हैं या फिर जो भी टीचर्स ने भी पढ़ाया है या जैसे मैंने ही पढ़ाया है, तो हमने अब तक ये बोला है कि भैया अगर हमारे पास डी ऑक्सी फॉर्म है किसका, हेमोग्लोबिन का या फिर मायोग्लोबिन का, तो डी ऑक्सी फॉर्म क्या होता है, Fe two plus, ये हाई स्पिन होता है। ओके, ये बिल्कुल सही बात है। और ये पढ़ाया गया कि अगर यही हमारे पास Oxyhemoglobin या फिर मायोग्लोबिन आ जाता है तो ये क्या होता है हमारे पास Fe two plus low spin ये होता है। ओके, <clears throat> अब तक हमने पढ़ा था और क्वेश्चंस भी आते थे, यही सही हमारे पास होता था। ओके, बट हुआ क्या कि एक सीएसआईआर में प्रॉब्लम आया, csir net में प्रॉब्लम कुछ ऐसा था। प्रॉब्लम यह है, choose the correct statement for oxymyoglobin and cytochrome P four five from the following. ठीक है, तो ये था भाई कि अभी ये जो हमें साइटोक्रोम पी फोर फाइव और Oxymyoglobin में हमें सिमिलैरिटी देखनी थी। ओके, तो ठीक है, वो दोनों जो है डाई एनायन पोरफायरिन रिंग रखते हैं, ये भी सही था। They have fifth, they have same fifth ligand bonded to metal centre, ये गलत था। Okay, they contain single active site, ये भी सही था। और एक जो ये ऑप्शन था कि they contain metal ion in plus three oxidation state. Okay, तो देखिएगा जो हमारे पास साइटोक्रोम पी फोर फाइव था या पी फोर फाइव है, ठीक है, तो इसमें हमारे पास एफ ई थ्री प्लस होता है। ओके, लेकिन उसने मायोग्लोबिन के लिए पूछा क्या इसमें प्लस थ्री oxidation state है, और ये ऑप्शन क्या था सीएसआईआर ने सही दिया था। ओके, तो यहां से एक ही मुद्दा बना कि भाई आखिर आयरन का जो oxidation state है वो है क्या हेमोग्लोबिन, Oxyhemoglobin और Oxymyoglobin में। ओके, तो यहां पे हमने जो है मैंने कुछ रिसर्च किया, कुछ रिसर्च पेपर्स पढ़े, फिर जो जानकारी सामने आई वो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही एक्साइटिंग है। ओके, देखिएगा तो इसकी पूरी कहानी क्या है, हम शुरू से यहां पे शुरू करेंगे। ओके, तो देखिएगा भाई, तो अगर आपसे मैं पहले ही कहूं, पहले ही कहूं या फिर अब से कहूं कि भैया ठीक है, अगर मेरे पास Oxyhemoglobin या Oxymyoglobin है तो इस केस में Oxymyoglobin या फिर Oxyhemoglobin, ठीक है। इन दोनों केस में ऑक्सीजन जब उससे बाइंडेड है, ओके, बाइंड है, तो उस केस में क्या है, पहली बात तो ये Fe3+ और ये लो स्पिन है, Fe3+ लो स्पिन है, ओके। और अगर मैं इनके मैग्नेटिज्म की बात करूं कि इनकी मैग्नेटिक बिहेवियर क्या होगा, मैग्नेटिज्म, तो ये मैग्नेटिज्म कैसा है इसका, ये डायामैग्नेटिक है। ये क्या है भाई, डायामैग्नेटिक है, या फिर हम इसको क्या बोल सकते हैं, ये ईपीआर इनएक्टिव है। इसमें क्या है भाई, ईपीआर ये शो नहीं करता, मतलब ये क्या है, डायामैग्नेटिक बिहेवियर को शो करता है। ईपीआर हम इसलिए देखते हैं कि उसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है कि नहीं, क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है तभी वो पैरामैग्नेटिक होगा, और चूंकि ईपीआर इनएक्टिव है तो इसमें ये नहीं दिखाता कि इसमें कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, ओके। तो सत्य यह है कि अभी तक जो, जो भी, जो भी साइंटिफिक रिसर्चेस हैं वो ये मानते हैं कि Fe3 लो स्पिन है, ओके, और ये डायामैग्नेटिक है यहां पे। लेकिन अगर आपको, आपको थोड़ी सी जानकारी होगी तो आप ये दंग रह जाओगे। दंग इसलिए रह जाओगे कि भाई ठीक है Fe3 plus लो स्पिन है, अलग है तो अलग से हम एक्सेप्ट कर सकते हैं उसको, लेकिन अगर Fe3 लो स्पिन है तो Fe3 लो स्पिन क्या होगा, D5 होगा, हाँ या ना, D5 होगा। और अगर लो स्पिन भी है यहां पे तो चलिए भाई मान लिया, मान लिया यहां पे ये क्या है, लो स्पिन में दो इलेक्ट्रॉन यहां, दो इलेक्ट्रॉन यहां और एक इलेक्ट्रॉन यहां, तो एक तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है यहां पे, एक तो ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है यहां पे, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। तो अगर इस पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तब तो ये ईपीआर एक्टिव होना चाहिए, ईपीआर एक्टिव होना चाहिए, और ये क्या होना चाहिए, पैरा मैग्नेटिक होना चाहिए, ठीक है। और अगर मैं मायोग्लोबिन की बात करता हूं तो मायोग्लोबिन में तो सिंगल यूनिट होता है, मायोग्लोबिन में क्या होता है, सिंगल एफी साइट होता है, ओके। तो अगर सिंगल एफी साइट होता है तो यहां पे तो कोई इंटरेक्शन के चांसेस हैं नहीं, तब तो ये पक्का पैरामैग्नेटिक और ईपीआर एक्टिव होना चाहिए था। लेकिन सच्चाई क्या है कि ये भाई Fe3 plus लो स्पिन ही है, लेकिन ये डायामैग्नेटिक है, ये पैरामैग्नेटिक नहीं है। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है आयरन के पास, बिल्कुल है, लेकिन ये फिर भी क्या है, डायामैग्नेटिक ही है। तो इसी कहानी को हमें समझना है कि आखिर ये है क्या पूरा, ओके। तो हम इसको शुरू से शुरू करेंगे कि आखिर ये कहां से आ रहा है, क्या चल रहा है इसमें, ओके। तो देखिएगा भाई, कहानी जो हमारे पास शुरू होती है, कहानी शुरू होती है पहले से ही, बहुत पहले से ही कहानी शुरू होती है, और इसको हम एक एक करके बारी बारी समझते हैं। तो जब भाई अब हेमोग्लोबिन हो या मायोग्लोबिन हो, बहुत इंटरेस्ट का सब्जेक्ट है, क्यों? क्योंकि हमारे भाई ब्लड सेल्स में रहता है ये, ओके। तो यहां पे देखिएगा, जो सबसे पहले बात हुई, जब इसकी स्टडी की गई तो ये बहुत पहले की बात है, नाइनटीन फिफ्टीज के अराउंड ही, ओके। तो ये देखा गया कि ये भाई सबसे पहली बात या फिर Oxyhemoglobin हो या फिर ये मायोग्लोबिन हो, ये पहले ही पता चल गया था। ये क्या है हमारे पास कि ये मेरे पास डायामैग्नेटिक है, ये डायामैग्नेटिक है और ये क्या है, ईपीआर इनएक्टिव है, ईपीआर इनएक्टिव है। तो ये चल रहा था, लेकिन इसका जो क्या Oxidation state है ये कंफर्म नहीं था, और एक्चुअली अभी तक भी क्लियर कट कंफर्म नहीं है कि इसका Oxidation state प्लस टू है कि प्लस थ्री है। ओके, लेकिन ये कंफर्म था कि ये डायामैग्नेटिक है। तो इसको ये बताया गया कि अगर डायामैग्नेटिक है ये, ओके, तो ऑब्वियसली अगर ये Fe two plus high spin है, ओके, छह इलेक्ट्रॉन है, मतलब एक दो तीन चार पांच और छह, ओके, ये हमारे पास डीऑक्सी फॉर्म में है, डीऑक्सी फॉर्म में कुछ ऐसे है तो इसमें एक दो तीन चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। ओके, और जब ये ऑक्सी फॉर्म में जाएगा तो क्या हो जाएगा, तो ये पेयर्ड हो जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स, ये इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएंगे, पेयर्ड हो जाएंगे, और ये Fe two plus low spin होगा, और चूंकि सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हैं तो ये क्या होगा, ये हमारे पास डायामैग्नेटिक होगा। ओके, तो जो लाइनस पॉलिंग सर है, the great Linus Pauling, two times Nobel laureate, okay, तो बहुत ही महान साइंटिस्ट रहे ये। तो इन्होंने कहा कि भाई जब डायामैग्नेटिक है तो ये भाई लो स्पिन होगा, Fe two plus low spin होगा। ओके, तो ये माना जा रहा था। ओके, और यही बुक्स में लिखा था, अभी भी लिखा हुआ है। ओके, बट इसमें क्या था, रिसर्च ऑनगोइंग था, रिसर्च ऐसा नहीं कि अभी चल रहा है, ये नाइनटीन सेवेंटीज में ही में से ही इस पे जो है रिसर्च ऑनगोइंग था। ओके, तो बाद में इसको डायामैग्नेटिक मान लिया गया और यहां पे इसको लो स्पिन माना गया। लेकिन आगे जब रिसर्च चलती रही, बहुत सारे लोग स्टडी कर रहे थे इसके, किसको भाई हमारे पास Oxyhemoglobin या Oxymyoglobin को, तो ये बताया गया, ये देखा गया कि एक सर आए विस, ठीक है, विस, ओके, ये भी साइंटिस्ट थे। ओके, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने कुछ और एक्सपेरिमेंट किए। इन्होंने कौन सा एक्सपेरिमेंट किया, तो इन्होंने जो एक्सपेरिमेंट किया वो था ऑप्टिकल स्पेक्ट्रा लिया इसका, ऑप्टिकल स्पेक्ट्रा ऑफ ऑक्सी, आप हेमोग्लोबिन कहो या फिर मायोग्लोबिन कहो, तो इसका ऑप्टिकल स्पेक्ट्रा लिया। और इसका जो ऑप्टिकल स्पेक्ट्रा था वो किससे मिल रहा था, वो मिल रहा था किससे भाई, कि अगर ये मेरे पास हेमोग्लोबिन में, हेमोग्लोबिन में मतलब ऑक्सीजन की जगह हम क्या बाइंड कर दें, ये हेमोग्लोबिन है, यहां पे आयरन है, और यहां पे मैं बाइंड कर दूं O H, okay, O H लगा दूंगा तो ये क्या हो जाएगा, ये थ्री प्लस हो जाएगा, है ना। अगर यहाँ पे ओ एच माइनस बाइंड है, ओ एच के फॉर्म में है, तो ये एफ ई थ्री प्लस ही होगा। तो अगर एफ मतलब उसमें जो है हमारे पास हेमोग्लोबिन या मायोग्लोबिन में अगर मैं ऑक्सीजन की जगह ओ एच लगाता हूं तो, तो ये डेफिनेटली एफ ई थ्री प्लस ही होगा। ये जो है ईपीआर एक्टिव भी है, ओके, ये ईपीआर एक्टिव भी है, ओके, और तो ये पैरामैग्नेटिक है। तो ये दिखा कि इसका जो ऑप्टिकल स्पेक्ट्रा आ रहा है, मतलब ऑक्सी एच बी या फिर मायोग्लोबिन का, वो सिमिलर किसके है हमारे पास, इस वाले कॉम्प्लेक्स के, जो कि हाइड्रोक्सिल लगा हुआ है, ओ एच ग्रुप लगा हुआ है, जो कि एफ ई थ्री प्लस है। तो विश सर ने ये कहा, विश सर ने कहा कि भाई जो रिसर्च चल रही है और जो इसका ऑप्टिकल स्पेक्ट्रा आ रहा है, इसका ये मतलब है कि जो हमारे पास Oxyhemoglobin या फिर मायोग्लोबिन है, इसमें जो आयरन है वो F E three plus low spin है। क्या है, F E three plus low spin है।
<clears throat> लो स्पिन है यहाँ पे। फिर ये था कि फिर अगर ये लो स्पिन है तो ये डायामैग्नेटिक कैसे हो गया, ये डायामैग्नेटिक कैसे हो गया? तो उन्होंने कहा कि भाई ठीक है, हो सकता है कि ये Fe three plus low spin, ये पूरा का पूरा जो हेमोग्लोबिन है या मायोग्लोबिन है वो पूरा का पूरा Fe three plus ना होके इसका जो कुछ फ्रैक्शन हो, ओके, फ्रैक्शन मतलब मान लीजिए टेन परसेंट या फिर जो ट्वेंटी परसेंट हेमोग्लोबिन है वो किसमें है, वो Fe three plus में हो, ओके, और जो बाकी का हो वो किसमें हो, Fe two plus low spin में हो, ओके। तो ये नाइनटीन सेवेंटीज में ही, नाइनटीन सेवेंटीज में ही ये था कि नहीं इसमें Fe three plus और Fe two plus दोनों हैं। तो जो लाइनस पॉलिंग सर की थियोरी थी वो कह रही थी कि वो Fe two plus है, विस सर की थ्योरी कह रही थी कि Fe three plus है, लेकिन फिर भी ये क्लियर नहीं था। क्यों? क्योंकि सारा माजरा इसी पे अटक गया था कि ये डायामैग्नेटिक बिहेवियर शो क्यों कर रहा है। डायामैग्नेटिज्म का मतलब कि Fe two plus है, ओके, लेकिन बाकी सारी जो, जो ऑप्टिकल स्पेक्ट्रा थे और भी जो कॉम्प्लेक्सेस से जो रिलेशन करके देखा गया तो वो था कि नहीं Fe three plus भी पॉसिबल है, ओके। तो ये बात थी। तो इस पर रिसर्च कंटिन्यू है, कंटिन्यूअस है, ओके। इसके बाद इसमें बहुत सारे मतलब जैसे क्वांटम कैलकुलेशंस, ठीक है, क्वांटम कैलकुलेशंस भी किए गए, और इसके अलावा जो, जो हमारे पास एच बी है, हायर मतलब हेमोग्लोबिन या फिर मायोग्लोबिन है, इसके बहुत सारे और भी डेरिवेटिव बनाए गए, ठीक है, आयरन सेंटर से और भी लिगेंड्स को बाइंड कराया गया। इसके साथ ही जो अगर सिमिलर टाइप से जो कोबाल्ट थ्री प्लस के कॉम्प्लेक्सेस थे उनकी स्टडी की गई। तो जो सारी स्टडी करने के बाद ये निर्णय आया कि भैया यहाँ पे कुछ ना कुछ गड़बड़ है, कुछ ना कुछ ऐसा है जो कि हम समझ नहीं पा रहे हैं, जो कि हमारी समझ से अभी परे है, ओके। तो जो कि हेमोग्लोबिन में जो है बहुत ही सीक्रेटिवली कोई चीज यहाँ पे है जो बहुत ही सीक्रेट है और हम उसको पकड़ नहीं पा रहे हैं। तो उसके बाद ये कहा गया कि भैया ठीक है, सारी कैलकुलेशंस की गई, तो ये देखा गया कि ठीक है भाई, अगर मैं यहाँ डी ऑक्सी फॉर्म की बात करता हूं तो यहाँ पे Fe two plus है, ओके, और यहाँ पे जब ऑक्सीजन बाइंड होने आ रहा है तो ऑक्सीजन बाइंड होने के बाद, ऑक्सीजन बाइंड होने के बाद Fe two plus से एक इलेक्ट्रॉन जो है ट्रांसफर हो रहा है किधर, O2 की तरफ, मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर है, चार्ज का ट्रांसफर है। अब ये चार्ज, चार्ज का ट्रांसफर कंप्लीट है कि पार्शियल है, ये कंफर्म नहीं है कि पार्शियल चार्ज ट्रांसफर हो रहा है, कंप्लीट चार्ज ट्रांसफर हो रहा है, बट ये चार्ज का ट्रांसफर यहाँ पे हो रहा है। और ये कुछ Fe three plus या फिर डेल्टा थ्री प्लस मान लीजिए, और जो ऑक्सीजन है किसमें हो रहा है, O two minus में हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन की भी जो I R spectra वगैरह लिए गए तो किसके क्लोज था, O two minus के, मतलब सुपर ऑक्साइड आयन के करीब था, ओके। तो ये बात थी। तो जो फाइनल माना गया है, जो आपको अब याद रखना है वो आप भी रिजल्ट सुन लीजिए, बाकी हम एनालिसिस की तरफ बढ़ते हैं। तो मुद्दा यह है भाई कि अब आपसे कोई भी पूछे Oxyhemoglobin, Oxymyoglobin, तो ये भाई Fe three plus आप लो स्पिन कहेंगे, और मैग्नेटिक बिहेवियर किस क्या, क्या कहेंगे आप, डायामैग्नेटिक कहेंगे।
तो ये मान लिया गया, बहुत सारी स्टडीज के बाद ये माना गया कि ये लो स्पिन ही है और ये डायामैग्नेटिक भी है। लेकिन लो स्पिन होने के साथ साथ ये डायामैग्नेटिक कैसे है, इसको कैसे जस्टिफाई किया जाए, तो इसके जस्टिफिकेशन का भी उपाय निकाला गया, इसका भी जस्टिफिकेशन दिया गया है। तो वो जस्टिफिकेशन कैसे दिया गया है तो आप इसको देखिए। जस्टिफिकेशन ये है कि ठीक है भाई, ओरिजिनली हमारे पास क्या है, ओरिजिनली हमारे पास Fe2+ है, ओके, और Fe2+ क्या है भाई, हाई स्पिन है जब ऑक्सीजन बाइंड नहीं हुआ है किसमें, डीऑक्सी फॉर्म में। तो ये होगा तो क्या होगा हमारे पास, ये भी कर लीजिए, ओके, एक दो तीन चार पांच और ये छह, ठीक है, ये छह इलेक्ट्रॉन होगा। और जब इससे ऑक्सीजन आके बाइंड हो जाएगा, जब ऑक्सीजन आके बाइंड हो जाएगा तो ये देखिए ये Fe3+ होगा और मैं इधर ऑक्सीजन को जो है O2- लिखता हूं, ओके। अब थोड़ा सा O2 की भी कहानी देख लेते हैं। O2 की कहानी, O2 की कहानी क्या है भाई, O2 का जब आप एमओ डायग्राम देखोगे, एमओ डायग्राम, तो इसमें क्या होता है, सबसे ऊपर वाला ऑर्बिटल क्या होता है, पाई स्टार होता है, और पाई स्टार में क्या होते हैं, दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं, और ये क्या होता है हमारे पास, पैरामैग्नेटिक होता है। ये जानकारी है आपको, ओके, पैरामैग्नेटिक होता है, इसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो जो जब ऑक्सीजन आयरन से बॉन्डिंग करने आएगा तो वो क्या करेगा भाई, वो क्या करेगा, इन दो इलेक्ट्रॉन्स को आयरन को हमारे पास दे देगा। ये क्या करेगा, दो इलेक्ट्रॉन आयरन को दे देगा और ये क्या हो जाएगा, ये पाई स्टार इसका क्या हो जाएगा, खाली हो जाएगा, इसका पाई स्टार खाली हो जाएगा, ओके। तो ये Fe2+ था, सबसे पहले ऑक्सीजन आया बाइंड करने, तो ऑक्सीजन ने क्या किया इसको, ऑक्सीजन ने पहले तो इसको लो स्पिन कर दिया, ओके, लो स्पिन कर दिया और इसका एक इलेक्ट्रॉन क्या किया, ले लिया। तो अगर मैं सिर्फ और सिर्फ आयरन की बात करता हूं, सिर्फ और सिर्फ आयरन की थ्री प्लस की, तो उसके बाद क्या हो गया, ये एक दो तीन चार और ये पांच इलेक्ट्रॉन ये रहे Fe3+ में। और हमारे पास इसमें क्या हो गया, एक इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, ऑक्सीजन लेके ये अपने पाई स्टार में एक इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, और इसके जो दो इलेक्ट्रॉन थे वो कहां चले जाएगा, वो बॉन्डिंग में चलेगा। अभी हम इसका जब एमओ डायग्राम देखेंगे तो हम इसको डिस्कस करेंगे, ओके। तो अभी आपको क्या देखना है कि Fe3+ है, ये O2- है, ओके। तो O2- में एक ये पाई इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है जो इसने आयरन से लिए हैं, और ये हमारे पास एक ये है, ओके। तो ये Fe3+ हो गया, ये लो स्पिन हो गया और ये ऑक्सीजन हो गया। लेकिन ये क्या है अभी, पैरामैग्नेटिक है, ठीक है। अब इसको डायामैग्नेटिक होने के लिए जस्टिफिकेशन किया गया है, तो जस्टिफिकेशन ये दिया गया है कि देखिए जब ऑक्सीजन आके हेमोग्लोबिन से बाइंड होता है तो उसका कलर चेंज होता है भाई, उसका जो है ऑप्टिकल स्पेक्ट्रा चेंज होता है, वो रेड कलर का हो जाता है, ओके। लेकिन उस कलर चेंज के साथ साथ इस आयरन के इलेक्ट्रॉन का स्पिन चेंज भी होता है। क्या होता है, स्पिन चेंज भी यहां पे होता है। मतलब क्या है, मतलब यह है कि ये जो हमारे पास आयरन है, ठीक है, ये दो इलेक्ट्रॉन, ये दो इलेक्ट्रॉन, और ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन जो है ये अपनी स्पिन को पलट लेता है। ये Fe3+ है, जो इसका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, इसकी स्पिन को अगर हम माइनस हाफ मान लें, और इधर ऑक्सीजन के जो पाई स्टार में जो वो है जो इलेक्ट्रॉन है उसकी स्पिन क्या हो जाती है, प्लस हाफ। तो ये अपना स्पिन चेंज करके माइनस हाफ कर लेता है और इसकी स्पिन रहती है प्लस हाफ, और ये दोनों इलेक्ट्रॉन के स्पिन आपस में इंटरेक्ट करते हैं और हमें नेट स्पिन क्या देते हैं, जीरो। ठीक है, ये नेट स्पिन क्या देते हैं, जीरो। और नेट स्पिन जीरो होने का मतलब ये क्या हो जाएगा, डायामैग्नेटिक बिहेवियर शो करेगा। क्योंकि और कोई तरीका है नहीं इसको एक्सप्लेन करने का कि भाई अगर ये Fe three plus ही है तो ये डायमैग्नेटिक कब होगा, जब इसका, इसका स्पिन इन्वर्जन हो, इसका स्पिन, ये इलेक्ट्रॉन अपना स्पिन चेंज कर दे और ऑक्सीजन के पास जो इलेक्ट्रॉन है उसकी स्पिन इसके ऑपोजिट हो, तब ये दोनों क्या करेंगे, स्पिन कपलिंग होगी। यहाँ पे इसको हम स्पिन कपलिंग बोलेंगे, इसकी स्पिन की कपलिंग होगी और ये क्या करेगा हमें नेट जो है स्पिन क्वांटम नंबर इसका जीरो होगा और ये हमें डायामैग्नेटिक बिहेवियर शो करेगा। तो जी हाँ, अभी आपको यही सत्य मानना है कि Fe three plus low spin है और आयरन का जो एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है उसका स्पिन क्या होता है, उसका स्पिन चेंज होता है, वो माइनस हाफ में चला जाता है और ऑक्सीजन वाला जो है प्लस हाफ में होता है। ये दोनों इंटरेक्ट करके नेट स्पिन जीरो देते हैं और वो डायमैग्नेटिक बिहेवियर शो करता है। ओके, इसी के साथ साथ <clears throat> अगर हम इसका थोड़ा सा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम भी हम इसका देख लेंगे तो ये जानकारी मुझे मिली कहां से। ओके, तो ये जानकारी मुझे मिली है कि इसके लिए देखिए मैंने चार पांच रिसर्च पेपर पढ़े, ठीक है, चार पांच रिसर्च पेपर पढ़ा मैंने। इसमें से मैं आपको दो जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दो जो है, पहली बात देखिए ये वाला आप रिसर्च पेपर देखो, ये रिसर्च पेपर है नाइनटीन सेवेंटीज का, ये उन्नीस सौ सत्तर का है, on the state of iron and nature of the ligand in the oxyhaemoglobin. Okay, तो इसमें दिया हुआ है कि the structure of the oxygenated haem group, oxygenated haem group of oxyhaemoglobin may be formulated as, देखिए यहां पे डी फाइव और नेट स्पिन ये हाफ और ओ ओ माइनस, मतलब यहां पे क्या है <clears throat> ये लो स्पिन है, ये क्या है, ये लो स्पिन है और ये ऑक्सीजन किसमें माइनस के फॉर्म में है यहां पे। ओके, तो इस आप रिसर्च पेपर को पढ़ना है, यहां से आपको जो है जो हिस्टोरिकल डेवलपमेंट है वो आपको पता चल जाएंगे। ओके, गॉट इट। और मैं एक जो है दो हज़ार अठारह का पेपर है, एसीएस का है, वो भी मैं आपको दे दूंगा, उसमें जो है क्वांटम कैलकुलेशंस के बेसिस पे बताया गया है कि यही सत्य है। ओके, अब इसका हम एक बार थोड़ा सा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम देख लेते हैं। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम आप देखिए, <clears throat> देखिएगा भाई, ये जो हमारे पास जो ऊपर का डायग्राम ये है, ये डायग्राम क्या बता रहा है, ये डायग्राम बता रहा है कि यहां पे हमारे पास Fe टू प्लस है, ठीक है, ये बता रहा है कि Fe टू प्लस है डी ऑक्सी का, ये Fe टू प्लस है डी ऑक्सी का, चार इलेक्ट्रॉन है, नेट स्पिन क्या है, टू है। ओके, और ये पाई स्टार है ऑक्सीजन का है यहाँ पे। ओके, तो <clears throat> यहां पे देखिए जब ये बॉन्डिंग हो गई है, जब बॉन्डिंग हो गई है तो ये आयरन क्या है भाई, आयरन में ये पांच इलेक्ट्रॉन इसके हैं, ये दो इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन वाला गए आ गए बॉन्डिंग में, और ये एक इलेक्ट्रॉन कौन सा है जो आयरन ने दिया है ऑक्सीजन को, मतलब यहां पे O two minus है ये, ओके O two minus है, और यहां पे Fe क्या है, Fe three plus है।
ठीक है, तो यहां पे देखिएगा, यहां पे देखिएगा भाई, यहां पे देखिए दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन कपल्ड हो गए, और यहां पे जो स्पिन स्टेट है इस वाले इलेक्ट्रॉन की देखिए और इस वाले इलेक्ट्रॉन की देखिए। मैं फिर से कलर चेंज कर दे रहा हूं, आपको कौन सा देखना है स्पिन, आपको देखना है स्पिन भाई, आप इस वाले इलेक्ट्रॉन की स्पिन को देखो और इस वाले इलेक्ट्रॉन की स्पिन को देखो, इनकी स्पिन क्या है, ऑपोजिट बताई गई कि ऑपोजिट स्पिन है, और ये कुल मिला के कपल कर लेंगे और हमें क्या मिल जाएगा, नेट स्पिन स्टेट मिल जाएगा, हमें जीरो मिल जाएगा। ओके, नेट स्पिन स्टेट क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। तो ये है एमओ डायग्राम किसका भाई, हेमोग्लोबिन का, हेमोग्लोबिन का या फिर आप मायोग्लोबिन का भी बता सकते हो। ओके, तो आप इस, इसको ध्यान रखना, इसको ध्यान रख सकते हो, तो आप बता दोगे कि हाँ भाई इसमें एक इलेक्ट्रॉन इसकी स्पिन है माइनस हाफ बता देना, इसकी स्पिन बता दोगे ऑक्सीजन वाले की प्लस हाफ, और ये कपल करके हमें जीरो दे देंगे। ओके, अब यहाँ पे <clears throat> ये तो जानकारी हमें मिल गई है। अब यहाँ पे और भी कुछ चीजें पूछ लेता है कि ये बताइए कि ये जो हमारे पास ऑक्सीजन बाइंड होता है किससे, ऑक्सीजन जो बाइंड होता है हमारे जब हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन बाइंड होता है तो कौन-कौन से ऑर्बिटल्स पार्टिसिपेट यहाँ पे करते हैं। ओके, कौन-कौन से ऑर्बिटल पार्टिसिपेट करते हैं, तो देखिएगा इसके लिए हम जो है एक और एमओ डायग्राम है हमारे पास, इसको हम थोड़ा सा देखते हैं। तो देखिएगा भाई, जो हमारे पास यहाँ पे ये हमारे पास एमओ डायग्राम है, ओके, ये एमओ डायग्राम है, इसको हम थोड़ा सा समझते हैं। तो ये देखिए ये है एमओ डायग्राम, आप इसको हीमोग्लोबिन का एमओ डायग्राम बना लेना। बस यहाँ पे ये जो स्पिन सीधी है ये तो जनरल हेमो डायग्राम है, मतलब कोई भी मेटल के लिए है, वो जरूरी नहीं है कि आयरन हो। ओके, और आयरन होगा तो हम क्या कर देंगे, इस वाले को उल्टा कर देंगे। तो यहाँ पे भाई यही है कि देख लीजिए कैसे कैसे एमओ डायग्राम बना हुआ है। तो ये हमारे पास ऑक्सीजन है, ओके ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के sp2 जो ऑर्बिटल है, sp2 orbital, इसमें दो इलेक्ट्रॉन है हमारे पास, दो इलेक्ट्रॉन है। ये देखिए ये ओ ओ, ओके, यहाँ पे ये दो इलेक्ट्रॉन और यहाँ पे ये है और इधर भी ये हो गया दो इलेक्ट्रॉन। ओके, तो यहाँ पे क्या होता है कि sp का जो ये जो एक लोन पेयर है वो हमें क्या देता है, लोन पेयर आ जाता है। तो ये देखिए sp2 या फिर हम इसको पाई स्टार बोल सकते हैं, पाई स्टार। ओके, तो ये क्या होता है भाई, पाई स्टार जो है, पाई स्टार में ही इसके शुरू के दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो ये पाई स्टार किसके साथ कपल करता है, ये पाई स्टार कपल करता है हमारे पास डी जेड स्क्वायर के साथ। देखिए पाई स्टार सबसे पहले कपल किससे करेगा, डी जेड स्क्वायर के साथ। इसका डी जेड स्क्वायर आयरन का और पाई स्टार किसका, ऑक्सीजन का। ये दोनों कपल करके जो देते हैं ये क्या है, सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं। ओके, ये क्या करते हैं, ये सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं और ये सिग्मा सिग्मा स्टार बनता है। तो ये आपसे पूछेगा, ये पूछ भी चुका है एग्जाम में कि सिग्मा बॉन्ड किसके किसके बीच बनता है, तो सिग्मा बॉन्ड किसके किसके बीच बनेगा भाई, तो ये सिग्मा बॉन्ड बनेगा हमारे पास डी जेड स्क्वायर किसका, एफ ई का, ओके, और पाई स्टार किसका हमारे पास ओ टू का। ओके, तो ये हमारे पास ये बनाते हैं सिग्मा बॉन्ड। ठीक है भाई, बाकी जो है, बाकी जो है, अब पाई बॉन्डिंग का क्या मतलब है? पाई बॉन्डिंग का ये मतलब है कि ये भाई ठीक है, ये वीक पाई एक्सेप्टर है, वीक पाई एक्सेप्टर है, और ये क्या कर रहा है, एक इलेक्ट्रॉन तो उससे ले ही रहा है, ये Fe three plus में कन्वर्ट हो रहा है, तो एक इलेक्ट्रॉन इससे ले ही रहा है, तो एक इलेक्ट्रॉन लेके कहां जाएगा, वो पाई स्टार का ही रहेगा। तो यहां पे ये पाई स्टार ही, पाई स्टार किससे कपल करेगा, देखिएगा ये डी एक्स जेड से कपल करेगा, डी एक्स जेड से कपल करेगा और हमें क्या देगा, पाई बॉन्डिंग देगा। तो सिग्मा बॉन्डिंग बनता है डी जेड स्क्वायर और पाई स्टार से, ओके। और यहां पे जो हमारे पास पाई बॉन्डिंग बनेगा, पाई बॉन्डिंग वो किससे बनेगा, ये डी एक्स जेड रहेगा एफ ई का, ओके, और पाई स्टार किसका रहेगा हमारे पास, ओ टू का। तो ये पाई बॉन्डिंग का सिग्मा के लिए क्या है, डी जेड स्क्वायर है, और ये पाई स्टार या फिर हम इसको जो इसका S P two bond, bond है उसको भी हम बता सकते हैं। तो इसको आप ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट है। अब देखिए बॉन्डिंग होती कैसे है, <clears throat> तो देखिएगा सबसे पहली बात सिग्मा बॉन्डिंग, तो ये मेटल है हमारे पास, इसको आप आयरन मान लीजिए। तो इसका जो ये जो ये क्या है, ये डी जेड स्क्वायर है, ओके, डी जेड स्क्वायर है, और इसका जो एस पी टू बॉन्ड है, जो अगर हम बॉन्ड की बात करें तो एस पी टू होगा, ये ऑक्सीजन, ये डबल बॉन्ड है तो ऑक्सीजन डबल बॉन्ड होगा। तो इसका जो एस पी टू में एक लोन पेयर होगा, वो लोन पेयर आके क्या करेगा, इससे कपल करेगा। तो सिग्मा बॉन्ड किससे, फिर से डी जेड स्क्वायर और एस पी टू कहिए या फिर इसको आप पाई स्टार कहिए, ओके। एमो डायग्राम की बात करेंगे तो। और पाई बॉन्ड कैसे बनता है, जो ये एक इलेक्ट्रॉन लेता है, एक इलेक्ट्रॉन ये इससे लेगा, तो एक इलेक्ट्रॉन लेने के लिए ये देखिए ये डी जेड स्क्वायर है, तो <clears throat> पाई बॉन्ड बनेगा कब, जब इसका ये, ये डी एक्स जेड है, ये क्या है, देखिए ये एक्स है ये जेड है, तो डी एक्स जेड रहेगा आयरन का, और यहां पे क्या रहेगा, ये, ये पाई स्टार रहेगा किसका, उसका हमारे पास ऑक्सीजन का, तो ये हमारे पास पाई बॉन्ड कुछ ऐसे बना लेंगे। गॉट it. तो इसलिए हमारे पास सारी जानकारी यहां पे हो गई है। लेकिन अगर एडवांस तरीके से देखा जाए कि एक्चुअल एमो डायग्राम है क्या, तो जो एक्सप्लेनेशन हमें दिया गया है तो वो एमो डायग्राम कुछ हमारे पास ये वाला ही सही होगा, क्योंकि इसमें एक इलेक्ट्रॉन की स्पिन क्या होगी, इन्वर्ट यहाँ पे हो जाएगी। तो इसको आप ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट है, ओके। और फिर से एक फाइनल जाते जाते मैं आपको फिर से याद दिला दूं, Oxyhemoglobin या फिर Oxymyoglobin, ओके, ये क्या है भाई, Fe थ्री प्लस, और ये क्या है, लो स्पिन है, और जो ऑक्सीजन है वो किस फॉर्म में है, ये ओ टू माइनस के फॉर्म में है। और ये मैग्नेटिज्म किसका है इसका, तो ये क्या है, ये डाया मैग्नेटिक है। डायामैग्नेटिक क्यों है, क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉन की स्पिन इन्वर्ट होती है और ये जो है इससे कपल करता है। और ये हमें देखिए इसकी स्पिन है माइनस हाफ, इसकी स्पिन है प्लस हाफ, ये दोनों कपल करेंगे तो क्या दे देंगे, जीरो दे देंगे, तो टोटल एस जेड क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो होप इस दुविधा का आपको समाधान मिल गया और आपको ये ध्यान रखना है। हाँ, अब देखिए, अब पूरे चांसेस है कि एग्जाम में आपको कहीं भी Fe टू प्लस तो नहीं पूछेगा, आयरन के केस में Fe टू प्लस का ऑप्शन आपको लो स्पिन नहीं देगा, ओके।
लेकिन अगर आपके पास एग्जाम में ऐसा कोई केस दे दे जहां पे आपके पास क्या है, Fe three plus low spin है और Fe two plus low spin है, तो आप किसको सही करोगे? आप सही करोगे Fe three plus low spin को। ओके, लेकिन मतलब Fe three plus low spin को ही अगर एक साथ भी आता है तो Fe three plus low spin को ही आप सेलेक्ट करोगे, Fe two plus low spin को आप सेलेक्ट नहीं करोगे। अगर ये एक ही ऑप्शन में दोनों दे दे तो। हालांकि अगर कहीं अलग से सिर्फ Fe three plus दे देता है तो आप इसको ये सही मानोगे। और कहीं आपसे किसी क्वेश्चन में ऑब्जेक्टिव में पूछ ले कि भैया इसका क्या है स्पिन स्टेट, और आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन दिया हो Fe two plus low spin, तो हो सकता है जैसे भी दिया हो आप इसको सही कर दोगे। ओके, अगर आपके पास और कोई ऑप्शन ही नहीं है, ओके, तो इसको आप सही कर दोगे। लेकिन अगर उस ऑप्शन में कहीं भी Fe three plus का एंगल है तो आप Fe three plus वाले को ही सही करोगे। गॉट इट? तो होप ये लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। ऐसे ही और भी जो कुछ डिबेटेबल टॉपिक्स हैं उन पे हम लेक्चर ले आते रहेंगे, तो इसको आप पढ़िए, खुश रहिए, एंजॉय करिए। अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।